फ्रेंड्स आज के स्टुडियो में हम अटेज लेट बात के लिए पाइप फिटिंग किस तरह से की जाती है वाल मिक्सर के लिए आपको पाइप किस तरह से डालना होता है कितनी डिस्टेंस पर डालना होता है गीजर के लिए लाइन किस तरह से डाली जाती है यह आपके पास late में कमोड sheet fit करना है तो कमोड sheet के लिए point किस तरह से दिये जाते हैं और एक concept को आज के studio में हम समझेगे चलिए video start करते हैं देगे दोस्तों यह हमारे पास bathroom section है जहां पर हमने जीरी already करकर रखी है किस तरह से जीरी की है वह भी हम समझेगे यहां पर हमारे पास commode sheet आएगी और यह हमारे पास drainage line है जो दिवार तरब जो pipe है वो bathroom के लिए है और इस तरब जो pipe है वो हमारे पास commode sheet के लिए हमने pipe दिया है किस तरह से हमने जीरी की है हर एक चीज को समझेगे अभी के लिए देखिए हमारे पास जो input line आएगी वो 7 इंच में आएगी यहां पर थंडे पानी का जो नल लगेगा वो 5 इंच में लगेगा किस तरह से दिया जाएगा वो हम समझेगे और यहां से जो water tank है water tank से line यहां पर आएगी 7 इंच में ठीके यदि material की बात करते हैं क्या-क्या material की requirement होगी तो यहां हमारे पास देखिए brass elbow है जिसमें हमारे पास null के लिए point, geezer के लिए point, shower के लिए point दिया जाएगा यहां हमारे पास 7 इंच की elbow है यह 7 by 1 का reducer हमें लगाना है जिसके जरिए pressure को down किया जाएगा सवाबा एक का reducer use करना है और इसके अलावा किस तरह से fitting की जाएगी समझ लेते हैं तो यहां पर देखिए हम पहले जो हमारे पास lead section है lead section में यहां पर हमारे पास hand shower के लिए two in one angle cock लगेगा और नीचे की तरफ जो point दिया गया है यहां पर null लगाया जाएगा ठीके तो line को किस तरह से बनाई जाती है ठीके तो null के लिए point और हमारे पास hand shower के लिए जो point है दोनों के लिए हमने सबसे पहले t लगा लेना है suba by pon की ठीके suba by pon की t ली है क्योंकि input line suba inch में आएगी ठीके अच्छा सबसे पहले solvent लगा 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 है cpv से solvent तो t हमारे पास suba by pon की है ठीके input line suba की है और जो point दिये जाएगा वो pon inch में दिये जाएगे एक point उपर आएगा और एक point नीचे जाएगा क्योंकि null की जो height होती वो कम रखी जाती है जमीन से करीब 15 inch ठीके और जीरी की गई करीब जमीन से 22 inch पर ठीके तो देखिए अभी हमें क्या करना है जो null की height है वो कितनी रहती है करीब 15 inch जमीन से जब फर्ष लग जाएगा तब ठीके और जो null लगाया जाएगा यहाँ पर हमारे पास जो भी hand shower 2 in 1 हम यहाँ पर angle cock लगाएगे जिसमें Z spray का connection भी हो जाएगा और hand shower का connection भी आजाएगा तो 2 in 1 angle cock यहाँ पर लगेगी तो इसमें Z spray और hand shower दोनों यहाँ पर आजाएगे इसकी जमीन से हाइट जब फर्ष लगेगा तो 26 इंच रखी जाती है करें 25-24 से 26 इंच तो हमने 26 इंच लिया है यहाँ पर flush tank के लिए point आएगा टेके जो पहली हमने brass elbow लगाई है brass elbow में 2 चीज़ लगेगी 2 in 1 angle cock लगेगा वहाँ पर जिससे Z display का connection और hand shower का connection होगा यहाँ पर देखिए सवा by phone की T लगाई है यहाँ से हमारे पास flush tank के लिए point देना होगा तो इस sheet के पीछे की तरफ flush tank लगता है तो flush tank के के लिए अभी हम line बना लेते हैं ठीके solvent आप अच्छे से लगाई है ठीके अभी यदि हम यहाँ पर बात करते हैं तो किस तरह से point दिया जाएगा पहले हम line को attach कर लेते हैं ठीके यहाँ से सवा की line आएगी pipe को पहले आप measure कर लिए पहले आप input line बनाई ये ठीके तो पहले हम यहाँ पर line को complete कर लेते हैं फिर किस तरह से पॉइंट दिया जाएगा वाल मिक्सर के लिए पॉइंट किस तरह से दिया जाएगा सब कुछ समझेगे ठीक है इस पाइप को पहले अटेज कर लेते हैं चलिए सॉल्वेंट आप अच्छे से लगाई और करीब आदे से पॉन इंचे अंदर पाइप ने जाना चाहिए प्रॉपर फिटिंग के लिए देखिए अच्छे से पाइप लगा लिया है ठीक है यह इंपूट लाइन अभी हमारी यहाँ पर हम पहले कम्प्रीट कर रहे हैं यहाँ पर घीजर के लिए इंपूट कनेक्शन जाएगा घीजर में थंडा पानी यहां से जाएगा तो एक हमने टी लगाई है सवा बाइप पॉन की क्योंकि गीजर में भी जो पानी जा होना है ठीक है यहां से गीजर की जो हाइट हमने जमीन से गीर रखी है वह छे फिट पर रखी है ठीक है यहां पर रेडियोसर लगाया है सवाबाइं पॉन का तो यहां पर रेडियोसर की पहले हमें पाइप की लंबाई ले लेना है और रेडियोसर में एक पाइप अटेच कर कर लेना है और इसे इस तरह से line को complete कर लेना है क्योंकि थंदे पानी के लिए चाहे गर्म पानी के लिए की लिए जो भी हम input connection देगे वह पौन इंच में देगे ठीक है यहां पर देखे ठंदा पानी और गर्म पानी के लिए दो नल लगेगा और क्योंकि हमें वाल मिक्सर यहां पर फिट करना है तो सबसे पहले देखिए वाल मिक्सर के लिए नॉर्मली साड़े छे से साड़े साथ इंच एक इंच का मारजिन है आप कितना भी रख सकते हैं हम साड़े छे इंच की गेप रखेगे ठंडे पानी के बीच में और गर्म पानी के नल के बीच में ठीक है हम साड़े छे इंच की गेप रख रहे हैं ठीक है इस तरह से दोनों लाएगे हमारे और यहां से यह एल्बो के जरीय लाइन टर्न की जाएगे 90 डिग्री पहले हम इस एल्बो को फिट कर लेते हैं ठीक है वाल मिक्सर के लिए ठंडे पानी और गर्म पानी के बीच में नलो की जो दूरी रहती है वो साड़े 6 इंच से साड़े 7 इंच के तक रहत क्योंकि जो इसका पाइप होता है वाल मिक्सर का वह एड़स्टेबल होता है ठीक है अभी यहां पर देखिए यहां पर ब्रास एल्बो आएगी इसकी जमीन से अभी हाइट कितनी रखना है 30 इंच पर हमने हाइट दिया क्योंकि 4 इंच का फर्ष लगेगा ठीक है 4 इंच का हाइट एकदम सेम होना चाहिए जरा सा भी फर्क ना हो इसका ध्यान रखिए चलिए यहां पर वाल मिक्सर के लिए ठंडा पानी का पॉइंट यहां पर होगा ब्रास एल्बो यहां लगा लिया है और देखिए ठंडा पानी और गर्म पानी के बीच में जो दोनों हमने ब्र डास चाहिए वह हैं यहां से भी फिक्स होना चाहिए यहां से भी फिक्स होना चाहिए ठीकऊए इसमें में एकमेम पी कम जादा नहों वह को धिएन रखना है पहले हम इस ब्रास एल्बो को विट कर लेए त οπο और प्त पाइंट आएगा ठीक है ruin को पहला यहां पर कंप्प देखिए यहां से जो shower का point है shower के point से ठंडा पानी और गर्म पानी के बीच में हम यहां पर करीब 7.5 इंच रख रहे हैं ठीके shower से गर्म पानी भी 7.5 इंच पर shower से ठंडे पानी के लिए जो point है वह भी 7.5 इंच पर ठीके वहां पर एक mm भी कम जादा ना हो इसका आपको ध्यान रखना है वाल मिक्सर प्रॉपर फिटिंग करने के लिए ठीके यह हमारे पास जो shower का point है वो करीब 7 इंच पर क्योंकि बातरूम के हाइट हमारी जादा है तो हमने 7 इंच पर shower का point दिया है नर्मली बातरूम के हाइट यह दिकाम हो तो 6.5 फिट से लेकर के 7 फिट पर जितनी भी हाइट हो आप दे सकते हैं ठीके देखें दोनों ही तरफ हमने यहाँ पर brass elbow लगा ली है पहले हम इस pipe को fit कर लेते हैं ठीके पहले हम इस pipe को proper fit कर देते के जरीए अभी से कितना ओपर या नीचे करना है इसको हम यहाँ पर measure कर लेंगे तो देखिए अभी हम यहाँ पर देखते हैं यह साड़े 6 इंच हैं दोनों ठंडे पानी और गर्म पानी के बीच में और देखिए शावर से गर्म पानी साड़े 7 इंच शावर से ठंडा पानी साड़े 7 इंच ठीक है तो शावर से ठंडा पानी और शावर से गर्म पानी के बीच का pipe के distance एकदम सेम होना चाहिए ठीक है बाकि इसमें adjustable आप कर सकते हैं और देखिए अभी हम लेवल टेप के साहरे तसिप देख लेते हैं दोनों ही नलो के बीच में देखिए जरा भी एक में भी कम उपर निचे नहीं होना चाहिए तो लेवल टेप के जरीए हमने देख लिया है ठंडा पानी और गर्म पानी के बीच का दोनों जो पॉइंट है वा एक ही लेवल में है अभी हम यहाँ पर जो गिजर का गर्म पानी का connection दिय holandana जाय जाएगा शीलिए पाइप डाल लेते हैं ठीके पाइप ट लिया है और लेवल टेप के साहेता से मैजर भी कर लिया है ठीक एकदम सेंटर में लेवल टेप हमारी आ रही है ठीक है साड़े छे इंचे हमारी यहां पर डिस्टेंस हैं दोनों ही नलों के बीच में और उपर से साड़े साथ इंचे है ठीक है बिलकुल भी आपको कन्फियोज नहीं होना है वाल मिक्सर फिटिंग प्रैक्टिकल किस त होगा ठीक है आई होब आपका यहां पर कॉंसिप्ट क्लियर हो रहा है चलिए अभी हम जो जमीन से ठीक है जमीन सा हाइट की बात कर रहे हैं जो गिजर फिट किया जाता है चे से साड़े छे फिट पर किया जाता है अब यह बातरूम की आपकी कितनी हाइट च्छत की इसको के और यहां पर देखिए जो गर्म पानी कि लिए की ज़ताR का आएगा यहां पर कनेक्षन कर देना है और देखिया भी हमारे को के पाइप फिल गाया है तो फिर से आपको उसाे एक दम फिक्स करना होगा पहले आप मैं फिट कर लेते हैं और इसे प्रापरा फिक्स कीजिए जरा भी इसने हिलना नहीं चाहिए ठीक है यहां पर ठंड़ा पानी के लिए connection आएगा घिजर में तो इसे भी हमने पहले पाइप की लंबाई का measurement कर लेना है और यहां पर एक brass elbow लगा लेना है और brass elbow लगा कर पाइप की जितनी भी लंबाई है उसकी लंबाई के recording आपको पाइप की cutting कर लेना है और इसे connect कर देना है ठीक है तो यह हमारे पास गिजर के लिए ठंड़े पानी का input connection भी हो चुका है इंगी जर का आउटपूट कनेक्शन भी हो चुका है ठंडे पानी के लिए नल भी हमने करेक्ट कर दिया है तो हमारी यहां पर बात्रूम फिटिंग लगबग लगबग कम्प्रीट हो चुकी है अब कमोट शीट के लिए पॉइंट किस तरह से दिया जाएगा समझ लेते हैं और जब फिटिंग हो जाएं तो कील के जरीए अप लाइन को फिक्स्ट कर दीजिए चलिए अभी हम यहां पर जो यहां देखिए सबसे पहले हमारे पास नल आएगा कमोट शीट के लिए एक नल लगाया जाता है इसकी जमीन से हाइट हम रख रहे करीब 15 इंच ठीक है तो 15 इंच पर एक यहां पर ब्रास एल्बो हमें लगा देना है जिसमें हमें नल का कनेक्शन करना होगा ठीक है क्योंकि जो नीचे बाल्टी रखी जाती है बात्रूम में उसकी ही हाइट करीब 10 से 12 इंच होती है तो नल करीब 15 इंच तो होना ही चाहिए 15 इंच पर हो जाएगा फ्लस टेंग के के लिए पॉइंट आएगा ठीक है अभी देगे फ्लस टेंग के के लिए और यहां से बात्रूम जो हमारे पास ऊपर टेंग किसे जो इंपुट लाइन आएगी टेंग किसी इंपुट लाइन किस तरह से घुमाई जाएगी समझ लेते हैं ठीक हमारे पास ज भीचे सावर्य ईंच का यह पाइप रहेगा यह लाइन किस तरह से बनाई जाती है अप कैरफोली वाच कीजिए अभी पॉन माई हम इसमीं इसकि कर लेते हैं चलिए इस पाइप को अटेज कर लिया है अभी इसमें एक हापसेट हमें लगाना होगा ठीक है एक हापसेट लगकर लाइन इस तरह से 45-degree हमें टन करना क्योंकि यह लाइन उपर जाएगी पाइप को क्रॉस करते हुए किप को क्रॉस करेगी इसलिये हम इसमें इस तरह से लगा देते हैं और इस तरह से देखिया यह अटेच्च हो जाएगी देखे इस तरह से यह हमारी लाइन यहाँ पर 45 डिग्री टर्न हो जा पाइप के उपर से है लाइन निकल जाएगी आई होप आपका यहाँ पर कॉंसेप्ट क्लियर हुआ हो किस तरह से अटेच लेट बात के लिए पाइप फिटिंग की जाती है गीजर के लिए पाइप किस तरह से डाला जाता है शावर के लिए पाइप किस तरह से डाला जाता है वाल मिक्सर के लिए पाइप किस तरह से डाले जाते है ठीक है यहाँ पर देखिए पाइप हमारे टर्न करेगा है और इसे यहाँ पर हमें फिट कर देना है तो यहाँ से इं हमें शिर्फ एक ही पॉइंट देना है जो कि हमारे पास फ्लस टेंक के लिए फ्लस टेंक शीट के पीछे लगता है तो यहां पर देखें पौन इंच की लाइन हम बना रहे हैं देखें इस तरह से अभी इसे भी हमें 90 डिगरी के दो टर्न देना होगा पाइप के इस तरह से ट लगाना होगी और एक अलबो आपको वहां पर हैंड्शावर के लिए लगाना होगी ठीके अब यहां पर लेंक को इस तरह से 90 डिगरी पहले हम तर्न कर लेते हैं यहां पर फ्लस टेंक लिए एक पॉइंट आएगा ठीक है यहाँ पर भी एक pipe हमें अटेज करना हो और पहले हम pipe अटेज कर लेते हैं इसमें एक elbow हमने लगा लेना है चलिए यहाँ पर यह अटेज हो जाएगी देखिए इस तरह से और इसमें अच्छे से solvent लगा कर line को fixed कर देना है देखिए line इस तरह से हमारी बन रही है ठीक है और यहाँ पर एक हमें pipe लगा कर उसमें brass elbow लगा देना है ताकि उसमें flush tank के के लिए point दिया जा सके तो आए होब आपका यहाँ पर concept clear हुआ है ठीक है यहाँ पर हमारे पास एक elbow लगा दिये यहाँ पर flush tank के लिए point दिया जाएगा आए होब आपका यहाँ concept clear है किस तरह साटेज लेट बात के लिए complete pipe fitting की जाती है यहाँ से हमारे पास सवाइंच की input line आ जाएगी ठीक है किस तरह से हमें wall mixer के लिए point देना होता है गीजर के लिए line देना होती है आए होब आपका यहाँ concept clear हुआ है तो आज के लिए इतना ही